हेलो फ्रेंड आप सब भी का एक बार फिर स्वागत है आज की वीडियो में हम आपके लेके आए हैं सीटेट एक्जाम जुलाई 2020 को लेकर एमपीटेट बरगितीन एक्जाम को लेकर परियाबन अध्यान के टॉप मोस्ट इंपोटेंट 1000 कोश्चन मॉडल पेपर 6 अगर आप स तयारी कर रहे हैं तो 5 जुलाई से पहले वीडियो जरूर देखें स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का अब कोश्चन नमबर फर्ष्ट है स्कीन पर आप यहां पर देख रहे हैं परियाबन अध्यन की कक्षा होनी चाहिए सही आंसर किया होगा बच्चों जल्दी से पर आधारित का अच्छा उप्यूक्त सभी कोश्चन नमबर फर्ष्ट का बच्चे हां पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्सन ए होगा गती विधी आधारित कछ्चा ठीक है नेश्ट कोश्चन देख लेते हैं इसकीन पर आज का कोश्चन नमबर सेकिंड अच्छा कोश्चन है एकजाम में आ सकता है ग्यान निर्माड में किसकी आउसकता होती है जल्दी से कमेंट करें बहरी बहरी मोश्ट इंपोटेंट कोश्चन है तो करेक्ट आंसर किया होगा कोश्चन नमबर सेकिंड का सेकिंड का बच्चे हां पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्सन डी उप्यूक्त तो सभी यानि ग्यान निर्माड में किसकी आवसकता होती है अनुभवकी होती है अब धाना का बनना बिलकुल अनबेशन बिधिया एवम सत्यापन बहरी गुड डी आंसर करेक्ट होगा नेश्ट कोशन है स्कीन पर आजका कोशन नंबर थाड अच्छा कोशन है एकजाम में आ कोशन नंबर थाड का बच्चे आपर करेक्ट आंसर होगा आपका एह होगा जीन प्याज़ी एवम बाई गोच की नोट कर लेए नेश्ट कोशन एस्कीन पर आजका कोशन नंबर फोर अच्छा कोशन है एक्जाम में आ सकता है तो आप लोग कमेंट करें सही आंसर किया होग एक पोशन इस्थर से दूसरी पोशन इस्थर पर उर्जा का कितना भाग इस्थांत्रित होता है क्या करेक्ट आंसर होगा जल्दी से कमेंट करें बच्चों question number 4 का correct answer होगा आपका option D होगा 10.35 होगा note कलने option D सही होगा एक पोशन से दूसरी पोशन इस्थर पर उर्जा का कितना भाग इस्थांत्रित होता है D option correct होगा आपका 10.35 ठीक है next question देख लेते हैं इसकीन पर question number 5 अच्छा question है एक्जाम में आ सकता है जल्दी से कमेंट करें सही answer क्या होगा परिया बण अधियन की कक्छा में बच्चों के अनुभव को महत्व देना चाहिए जल्दी से कमेंट करें question number 5 का correct answer क्या होगा बच्चों को अपनी बात पताने में आनंद आता है इससे बच्चों का आदाई कौंसल परिमार्जित होता है अभी व्यक्ति की कौंसल का विकास होता है बिस्टाय को बच्चों के अनुभवों से जोडने पर सीखने की प्रिक्रिया को बढ़ावा मिलता है question number 5 5 का बच्चे हाँ पर correct answer आ होगा आपका option number D note कर ले D answer correct होगा परियवन अध्यन की कच्छा में बच्चों की अनभव को महत्व देना चाहिए थीक है बच्चों की अनभवों से जोडने पर सीखने की प्रिक्रिया को बड़ावा मिलता है कॉस्चन नमबर सिक्स है स्कीन पर बाल केंदर सीच्छन का अर्थ निम्म मैसे किया नहीं है जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा most important question है बच्चों इसका correct answer क्या होगा बाल केंदरित सीच्छन का आर्थ क्या नहीं है सीच्छार्थी केंदरित होगा दित्ता केंदरित होगा छात केंदरित होगा समुदाई केंदरित बिल्कुल नहीं होगा six का कर्रक्ट आंसर होगा आपका ए होगा समुदाय क्यंद रेत नोट कर लें question number seven ने स्पीन पर very very most important question है सबी बच्चे सही आंसर देने की कोशिस करेंगे सेखने की किरिया में सिर्जनात्मक्ता बच्चों में करके सेखने की पिर्टी रुची का विकास करती है बच्चों की रटने की प्रिविती को मजबूत करती है बच्चों को एकी दिसा में सोचने की योगिता को विक्सित करती है पाट पुष्टक पर निरभरता को बड़ावा देती है कोस्चन नमबर सेविन सेविन का बच्चों हाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्सन ए होगा नोट कर लें ठीक है ऑप्सन ए होगा बच्चों में करके सीखने की पिर्थी रुची का विकास करती है स्रिजनात मक्ता ठीक है नैश्ट कोस्चन ए स्कीन पर कोस्चन नमबर very very most important question is seated 2016 में आया था तो आप लोग कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा ठीक है महेश कक्छा 4 के सिच्छक है ठीक है महेश कक्छा 4 का सिच्छक है बेबिश सनरच्छन की अबधारना पर सिच्छार्थियों को संबेदन सिल बनाने के लिए यूजना बनाती है निम्मे मैंसे कौनसी एक गती विधी इस उद्देश के लिए सरवाधिक उपियोक्त है question number 8 8 का बच्चे हाँ पर correct answer होगा आपका B option होगा एक पोधे को अपनाने और उसका पोस्टन करने के लिए पितेक सिच्छार्थी को अभी प्रेरित करना ठीक है बितेक सिच्छार्थी को अभी परेरित करना B option correct होगा ठीक है next question देख लेते है question number 9 rare data book किस से संबंदित है very very most important question है जल्दी से comment करें question number 9 का correct answer क्या होगा rare data book निम्मे मैं से किस संबंदित है question number 9 का बच्चे हाँ पर correct answer होगा option C बिलुपती के करीब जीवों से question number 9 का correct answer होगा आपका C question number 10 है बच्चों इसकीन पर जल्दी से comment करें सही answer क्या होगा अच्छा question है exam में आने की प्रवल संभावना है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसका सही answer दोगे question number 10 ठीक है निरीच्छन बिधी की विसेष्टा नहीं है यह एक मनो बिग्यानिक बिधी है पित्यच अनुभवों पर आधारित बिधी है यह एक बाल केंद्रित बिधी है जिसमें सीच्छा की प्रिसासक की रूप में होता है यह बिधी विविन सरवेच्छों द्वारा अपनाई जाती है question number 10 का correct answer क्या होगा question number 10 का बच्चे हाँ पर correct answer क्या होगा question number 10 का correct answer होगा आपका option C होगा यह एक बाल केंद्रित बिधी है यह एक बाल केंद्रित बिधी है जिसमें सीच्छा की प्रिसासक की रूप में होता है बिलकुल विसेश्टा नहीं है C चक प्रिसासक के रूभ में नहीं होता है इसलिए आपका C आंसर करेक्ट होगा ठीक है, नेस्ट कोस्चन देख लेते हैं कोस्चन नमबर 11 अच्छा कोस्चन है, कमेंट करेंगे सही आंसर क्या है इसका कोस्चन नमबर 11, अच्छा कोस्चन है मोश्ट इंपोटेंट ठीक है बच्चो कोश्चन नमबर 11 देखें कई बार एकजाम में आ चुका है करणम मल्ले सुरी की विसरे में नीचे दी गए इस्थानों पर विचार कीजिए यह अंतराश्टी ख्याती प्राप्त भारोत तुलक हैं यह करना तकी हैं उसने अपने नाम बहुत से रिकोर्ड बना हैं वह एक सो तीस क्लो ग्राम तक का भार उठा सकती हैं जब वह बारा बर्स की थी तभी से भार उठाने का अभ्यास करने लगी थी उनके तापमान में बिद्धी करने के लिए कौनसा कथन सही है कोश्चन नमबर क्या कह रहा है कोश्चन नमबर कौनसा कथन आपको बताना है करने लगी थी थी कौनसा कथन सत्थ है बिलकुल इस लाइन को आप भूल जाए ठीक है उठाने लगी थी कोश्चन नमबर 11 का आपको बताना है कौन सा कथन सत्थ है कोश्चन नमबर 11 का बच्चों कर्यक्ट आंसर होगा आपका B होगा A, C, D नोट कर ले ठीक है यह अंतराश्टी प्रावत भार तो तलक है बिलकुल है उसने अपने नाम बहुत से रिकोड बना है 130 ग्लाम तक का बहार उठा सकती है बिलकुल उठा सकती है A सही होगा, C सही होगा, D, B सही होगा जब वह 12 बरस की थी तब इसे बहार उठाने का अभ्यास करने लगी थी तीक है, कॉस्इन नंबर 12 देख लेते हैं, अच्छा कॉस्शन है, कमेंट करें सही honest क्या होगा निम्मे मैं से कया एक परियावण में ग्यान की रचना में बहुत ही महतपूर है किरिया निम्मे मैंसे कौन सी एक किरिया है जो परियावन की अधियन में ग्यान की रचना में बहुत ही महत्पूर हैं बच्चों की सक्रिय भागेदारी बच्चों के ग्यान को सिछक के ग्यान से जोड़ना परियावन अधियन को कच्छा की चार दवारी से बाहर करना बच्च answer होगा ठीक है बच्चों की सक्रिया भागेदारी बिलकुल परियावन अध्यान को कछ्छा की चार दवाली से बाहर निकालना बिलकुल बहुत जरूरी है बच्चों के इस्थानिय ग्यान को बिद्धालाई गान से संबंधित करना यानी जोडना बिलकुल एवी बिलकुल सत्थे कोश्चन नमबर बारा का करेक्ट आंसर होगा आपका option C कोश्चन नमबर 13 है स्कीन पर most important कोश्चन है एक्जाम में आ सकता है कमेंट जरूर करें सही आंसर क्या होगा परियावन अध्यन सिच्छन के संदर्वों में राष्टिये पाठ चर्या की रूप रेखा निम लिखित मैंसे किसे प्रिभावित नहीं करती किसे प्रिस्तावित नहीं करती बिशाय अनुसार उपागम बच्चों के अनुभवों को संदर्बों से जोड़ना हस्त परक किरिया कलाप तक्निकी सब्दावली से पर्चित कराना कोशन नमबर 13 का बच्चे याँ पर correct answer होगा आपका option नमबर D होगा तक्निकी सब्दावली से पर्चित कराना ठीक है नेस्ट कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमबर फोर्टीन बहरी बहरी मोश्ट इंपोटेंट है जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा कोश्चन नमबर फोर्टीन ठीक है सुस्मा चाहिती है कि उसके छात्रों को पेड़ों का सनरच्छन के लिए संबेदन सील बनाया जाए नेम मैंसे करने का सबसी उप्युक्त रण नीती क्या होगी सम्मूई बनाना पोश्टर बनाना बच्चों को एक पोधियों को अपनाने और पोश्ट करने में मदद करना कच्छा में बहस आयोजित करना कोशन नमबर फोर्टीन, फोर्टीन का बच्चे हाँ पर करेक्ट आंसर होगा, आपका ओप्सन नमबर सी नोट कर ले, सी आंसर करेक्ट होगा, दोस्तों अगर आप आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे, कोशन नमबर फिप्टीन, परियाबन अधियन पार्थ किराम ब से कमेंट करें सही आंसर किया हुगा फंत्रा का बच्च्छ आपर और व्पयुक्त्तो सभी एकृस्टस अमाबेसी बिसायगत बीलकुल बिलकुल कुश्चन व, dewकुल कुरच्छन अंपर 15 का करेक्ट रिपांसर होगा किसी पसु के विसाई में नीची दी गए विवन को पढ़िये और उस पसु को पैचानिये यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है यह दिनी के लगभग 17 घंटे ब्रिच की साखाओं में उल्टे लटक कर सोता है नोट कर लें जिस ब्रिच पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है यह लगभग 40 बर्स तक जीवित रहता है बिलकुल रिपीट होता है जल्दी से कमेंट करें कोशन नमबर 16 का करेक्ट आंसर किया होगा 16 का बच्चे आपर करेक्ट आंसर होगा आपका ए इसलोथ होगा कोशन नमबर 17 वेरी वेरी मोश्ट इंपोटेंट कोशन है जल्दी से कमेंट करें कोशन नमबर 17 का करेक्ट आंसर किया होगा ठीक है नम लिखित में से कौन सा परियावण अधियन का उद्देश नहीं है आपके पास ओप्सन चार बच्चों कोशन नमबर 17 का करेक्ट आंसर होगा आपका भी होगा नोट कर लें बच्चों को पार्ट पुष्टक की परिभासा प्रिदान करने के लिए प्रोथ साहित करना उद्देश नहीं है परियाबर अधियन का उद्देश होता है परिभेस ये मुद्दों पर जागरुकता का विकास करना बिलकुल बच्चों की जिग्यासा और जिचनात्मक्ता का पोशन करना बिलकुल बच्चों को सेम अपने हाथ से कार करने के लिए खनिज की किरिया करापों से जोड़ना बिलकुल कोश्चन नमबर 17 का करेक्ट आंसर होगा आपका भी कोश्चन नमबर 18 स्कीन पर अच्छा कोश्चन है most important कोश्चन सबी 46 सही आंसर देंगे प्राथ में किस्तर की EBS पाठ ठेक चर्या में होना चाहिए क्या होना चाहिए पंडिक पाठ के अंति में अधिक अभ्यास समलित हो अपने आसपास को खोजने के अफसर पिरदान करना संकलपनाओं का बिस्तृत ब्याख्या पर एकागिरता पंदों कि यह अथार्थ परिभासा पर अत्याधिक बल देना कोशन नमबर 18 का बच्चे यहां पर करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्सन नमबर B होगा नोट कर लें अपने आसपास को खोजने के अफसर पिरदान करना कोशन नमबर 19 ने स्कीन पर भेरी भेरी मोश्ट इंपोटेंट कोशन है अक्सर रिपीट होता है आपकी बरगी तीन और सीटेट के एक्जाम में आ सकता है कमेंट करें कोशन नमबर 19 EBS का अर्थ क्या होता है EBS बिलकुल EBS का बच्चे यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा कमेंट करें कोशन नमबर 19 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्सन नमबर डी, इन्बार्मेंटल इस्टेडीज, कोश्चन नमबर ट्वैंटी है, इसकी पर जल्दी से कमेंट करें, सही आंसर किया होगा, most important question है, ठीक है, आप लोग कमेंट करेंगे, परियावन अध्यन की पिरकिती, निम लिखित का समर्थन नहीं करती, कोश्चन नमबर ट्व आपका ए, बच्चों को करके सीखने का अफसर मिले बिलकुल, बच्चों को खोच करने के लिए परियावत इस्थान मिले बिलकुल, बच्चे बहुत से पिसंद पूछें बिलकुल, लेकिन बच्चे कम गलतियां करें, इसका समर्थन नहीं करती, बच्चे गलतियां नहीं क